राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने नित्यानंद राय जी पर कई गंभीर आरोप लगाए, कई बातों का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि हमारी हमारी पत्नी राबड़ी देवी थी, हमने उनको मुख्यमंत्री बनाया, हम उनकी पत्नी को क्यों बनाएंगे? हमारे साथ खुद मौजूद है।
मैं अपनी पत्नी को बनाने के लिए भी नहीं कहा था, मैं तो यह कहा था कि राबड़ी जी को क्यों बनाए। लोकतंत्र है या परिवारवाद नहीं है। आप राबड़ी जी को मुख्यमंत्री बनाकर यह जता दिया कि आपको अपने नेताओं पर, यादव नेताओं पर, यादवों पर भी विश्वास नहीं है। नहीं तो विश्वास रहता तो अपने पार्टी के किसी भी दूसरे नेता को या उनकी धर्मपत्नी को आप बनाते। हम परिवारवाद में नहीं, मैं तो विधायक बना तो मेरे पिताजी मुखिया पद से इस्तीफा दे दिए। हमारे यहाँ परिवारवाद नहीं है और मैं अपनी पत्नी को कभी कुछ बनाने वाला नहीं हूँ। राजनीति में हूँ, परिवारवाद भारतीय जनता पार्टी में नहीं चलती है। लालू जी परिवारवाद आपको मुबारक, और विश्वास जो मुझको सब पर है हमको मुबारक, आपको किसी पर विश्वास नहीं है, आपको अविश्वास मुबारक।
तो लगता है कि कल जो कार्यक्रम आपने किया है उसके बाद लालू जी हताशा में है, इस तरह के बयान वो दे रहे हैं।
अब हताशा में है, निराशा में वो समझे, लेकिन मैं जरूर कहूंगा कि यदुवंशी समझने लगे हैं कि न्याय, धर्म, विकास से ही उनका और उनके बच्चों का भविष्य है और जदवंशियों की गौरव गाथा की मर्यादा है। यह जदवंशी बिहार के समझने लगे हैं कि माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में ही विकास संभव है और जो उस वंश की जो, का जो इतिहास है, धर्म की रक्षा करने का, न्याय पथ पर चलने का, वह भाजपा ही सुनिश्चित करती है।
कई गंभीर आरोप भी लगाया है। उन्होंने कहा कि गाय कटवाते थे, गाय
भैया इससे बड़ा सफेद झूठ होता होगा क्या? आप चलिए चलिए और तुष्टिकरण से कसाई खाना खुलवा के कौन गाय कटवाता है, इसकी इसकी जांच हो जाए। मैं आपको देता हूं, मैं तो कहता हूं कि राघोपुर की धरती पर किसी गांव के किसी मिट्टी पर खड़े होकर आइए, कौन झूठ बोल रहा है, इससे बड़ा सफेद झूठ नहीं है, और साबित हो जाए कौन गौ रक्षक है, कौन गौ हत्या करवाने वाला है।
वो तो कह रहे हैं कि तेज प्रताप खड़ा हो जाएंगे तो नित्यानंद जी हार जाएंगे।
आइए अपने परिवार के किसी को भेजिए। अगर उजियारपुर की धरती पर मैं हार गया तो मैं राजनीति से संन्यास लूंगा, नहीं तो आपका पूरा परिवार राजनीति से संन्यास ले ले। मैं आपसे प्रार्थना कर रहा हूं, आइए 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 आइए, उजियारपुर भेजिए, जिसको भेजना है भेजिए।
लोकसभा चुनाव में लगता है कि चालीस
उजियारपुर की जनता का आशीर्वाद हमको मिला तो मैं राजनीति में नहीं, अगर आपको मिला तो आप राजनीति में, मैं संन्यास ले लूंगा, आप हार गए तो आप संन्यास दिलवा दीजिए।
बिल्कुल केंद्रीय मंत्री नित्यानंद राय जी हैं, ये दावा कर रहे हैं कि जिस तरह से लालू जी ने बात कही है, अगर उनको हिम्मत है तो अपने परिवार के किसी भी व्यक्ति को उजियारपुर से चुनाव लड़ा के दिखाने का काम करें। कैमरा श्याम के साथ उनीश कुमार, kashish news, पटना।